आपने दिखाया के लड़की कलियुग की लड़का द्वापुर का भाई राजेशी आपने कोई जगए नहीं छोड़ी आप आपने ऐसी कोई जगए नहीं छोड़ी कि जहां से मैं कोई चीज पकड़ के लाऊं आपने एंत में रती काम देव भी लगा दिये लेकिन मैं प्रयास कर रहा हूं के दूला त्रेता का दूलहन कलियुग की हाई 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 साहिद है कि आपको पता नहीं होगा के त्रेता का दूला कौन था और दूलहन कलियुग में आज भी बैठी है क्योंके प्रभु सरी राम जब लंका पती रावर को मारने के लिए चले तो सामने देखा त्रिचिता बैठी है त्रिकुटा और उसने कहा कि मैं पती बनाऊँई तो राम को ही बनाऊँई राम ने कहा कि मैं अभी अपने कार के लिए जा रहा हूँ जब मैं बापस आऊँ और तूने मुझे पैंचान लिया तो मैं तेरे साथ साधी कर लूँगा जब राम बापस लोटके आए तो उसने पैंचान नहीं पाया तब कहां हमसे खलती हो गई आपकी पैंचान नहीं हुई अब हमें कोई रासा बताओ पत्नी बनोगी तो आपकी ही बनोगी आज बैसनों के रूम में कल युग में खड़ी है ते दूला त्रेता का आए बापस लेहन कल युग पैंचान नहीं हुई लेकिन अरे मिलना पाए नेना दो युग तक तुम दूर रहेगा आप ने उधर यह को लगाए इधर थोड़ा सा फ्रियास ओर देखीं कि दुलहन इटली की दूलहा यूपी का राये स्री नईवाद कि दुलहन इटली की दूलहा यूपी का वो मिल गए दोनों लेडा एक दूजे बिन इक दूजे बिन इसकंटे ना रहना एक दूजे बिन इसकंटे ना रहना और आपने एक कटपीस और गया है आपका गीत कह रहा है मन के इस मनिर में एक थोटा सा घर बनाएंगे पूले ना मिले तो फिर हम काटों से सजाएंगे पूले ना मिले तो आपके खता घर बनाएंगे जिन मिल बरसता सावन होगा उन पे बरसता आजाएंगे आपका गीत कह रहा है जिसके सरपैस बैठी साली होगी तो कैसे खुशी घरवादी आप जी बात है कि गौरा कह रहे हैं अपनी सखीयों से कहे बहन है जिसके सरपैस सौत बनके साली खड़ी हो तो भला मुझे कैसे अच्छा लगा होगा और ये हमारे सम्मानी राजू गुरू के सिस संतोस भाई पैड़ वाले ग्राम बच्छिगाओं उनके करकमरों दारा एक क्यामर रुप्रे का असिरवाद आया है खालते खालते कभी नंदन है बंदन है आसिरवाद मातारानी से कहूंगा के भाईया के सरपै बना रहे है मेरी यही आसा और अच्छा है उधर वो अपना करोण भड़ी पुकार सुना रही अपनी सखियों को जिनके सरपै सौत बनके बैठी हो भला मुझे क्या अच्छा लगा होगा इधर प्रभू सिरी राम से सुग्रीव कहने लगे क्या कहने लगे क्या बताओं तुमें प्रभू मेरी भी हो गई साली है भाईयाने मेरे जीवन की करडाली बरबादी है भाईयाने मेरे जीवन में करडाली बरबादी है और इधर प्रयास देखें जबाब प्रभू मेरे भाईयाने मेरे जीवन करडाली बरबादी है एक एक दिन और रात कटे ना मुझसे कटिया या जीनी है कोई पत्नी मेरे भाईया पादी ने हमसे जीनी है आप प्रभू पूछ रहे हो हमसे कैसे हो जिसके जीवन में ऐसा बबाला होगा कैसे खुसी घरवाला तुम्हारी घरवाली है मेरा घरवाला कि कुछ जवाब तुर्यास जवाब तो कैसे खुसी घरवाला आएए अपनी तरब से एक हो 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 एक हो कर दो कर दो कर दो एक खेले माई खोठा हाथा में चाव को खोठा पेगा लिया साथ खोठा में चाव को खोठा पेगा लिया तब बहुत पुराना गीत है कोई हसी ना जब रूठ जाती है तो है तो है तो है तो और ही हसी होता दी और ये तक्यामार पेकासिरवाद संदीप कुमार लग बराता ग्राम बड़ागाउं उनके करकम्रों द्वारा प्रदान हुए है खार्वे खार्दी का विंदन है बंदन है तब कहां मानव सरीर में खून और पानी है लेकिन उसमें भी इस खून और पानी में भी एक तिहाई खून और दो तिहाई पानी है लेकिन लेकिन कहीं जब कोई चोट लग और ये 101 रुपे का असिरवाद हमारे सम्मानी बड़े भाई राजपाल लेकिन कहीं जब कोई चोट लगती है तो है तो पानी में खून निकल आता है लेकिन लेकिन कहीं जब कोई चोट लगती है तो फून में ही पानी निकल आता है लेकिन लेकिन कहीं जब लेकन जिगर पे जब चोट लगती है तो आखों में पानी आता है आखों मानी जगत सिंग्ग ग्राम कर्या वालों की तरफ से क्यामर प्रकाशी रवाद आया है और हमारे सम्मानी तरी या परसाथ जी उनके कर्कमणों दारा यह क्यामर परकाशी रवाद आया है खाथ देखाथ देखाँ दिखाँ देखाँ दननन नहीं बंतन है ओड़ी ली चुनरी आमेले तेरे नाम की ओए प्यारी, मुए प्यारी, मुए प्यारी नागे वांचुरी दनना गन्या, गन्या, गन्या तो बक्त सुबह का है, मैंने भी बेठी हैं, देखिए जवावी दो ही, लेकिन कुछ सुनने और सुनाने वाली बात हो जाए तो बक्त सुबहें का हो गया और कट गए सब के भैए एक मार मिलकर कहो स्री संकर भगवान की जाए एक धुनबजी भाईया ने अभी गीत गाया भाईया रायस ने एक भाई संदर गीत गाया खुशी का है पौका भाइया भाईय गाया हाँ क्यों बहुत संदर धन गाई थी भाईया ने खुशी का है मोखा मगर क्या करूँ बे आओ तो छेने कोई नया यह उतरा ना मेरे आसमा सीखो आओ मेरे आप रें की खले मोस्कुरा रा और सकीत में बाद चल लई थी बेटी बचाओ बेटी पढाओ लेकिन भाईया जी आपका गीत बहुत अच्छा है और यह जो हमारे अभी बरतमान में जो कमान समाले हुए हैं यह उनीका ही सब्द था कि बेटी बचाओ बेटी पढाओ लेकिन कैसे बेटी बचेगी कैसे बेटी पढ़ेगी एक गीत आया कि स्यामु तेरी बंसी भुकारे राधा ना लोग करे मीरा को योही बढ़ना चाम तेरी मंसी कमया तेरे मंसी चाम तेरी मुर्ली पुकारे राधाला लोग करे मीरा को योही बढ़ना क्यों नाहीं अगर ऐसा होता रहा तो नाहीं बेटी पढ़ पाएगी और नाहीं बेटी बस प्राइगी क्यों कि बढ़नी गई कि बदल गई सब भिता कि बदल गई सब भिता और पदला इमान सब्धिता भी चली गई इमान को भी बेच के खा गए नारा तेने वाले भी इमान बेच के खा गए कि पदल गई सब्धिता और पदला इमान आगे क्या होगा ये जाने भगवाद आगे क्या होगा ये जाने भगवाद कि सुरच्चित नहीं महुवे निया हमारी क्योंकि ये गीत इसलिए गाया जा रहा है क्योंकि कल जब सुबह होगा तो पूरे यूट्यूब पर ये गीत पढ़ चुका होगा जिस जिस जो भी इस गीत को सुनेगा तब उसको लगेगा कि ये सच है कि सुरच्चित नहीं महुवे निया हमारी बड़े हे अधर में और तुना चारी बड़े हे अधर में और तुना चारी कि रो रही है बिधवा रो रही है पारी जबके प्रथम पूली में आती है नारी जबके अधर मुझ जाती है नारी जबके अधर मुझ जाती है नारी तीनली तीनली अर तीनली अर तीनली इन बच्चों की देखो मुझ जाती है आगे का होगा ये जाने भगवा आगे का होगा ये जाने भगवा लेकिन दोस्वन का भी नहीं है लोग भूलते जा रहे सब धरम को खो रही है नारीया अपनी सरम को खो रही है नारीया अपनी सरम को के भारती अनारी ने खोई पहचा आगे क्या होगा ये जाने भगवा आगे क्या होगा ये जाने भगवा आगे क्या होगा ये जाने भगवा और नारीयों से भी नहीं कि दूर ही मानव से मानवता आज है छोटे और बड़ों का कोई ना लिहाज है आए छोटे अरपड़ों का फोई ना लिहाज है क्यों के मिल गई है दिगरी कि मिल गई है जिग्री बिन थी एतहाँ क्या कि स्कूल में पेपर देने नहीं गई लेकिन टिग्री पास में है कि मिल गई है जिग्री बिन थी एतहाँ आगे क्या होगा जाने भगोगा और उसका जिम्मवार कोई और नहीं है हम और आप सब हैं क्यों जिसने विद्याले नहीं देखा उसको हम और आप मंत्री बना रहे हो कि अलगां की आग लेता लगाते और भाई भाई में भूट एसे करा आई भाई में भूट एसे नरा दे और उनका कोई साथ नहीं है अरे जीते इलेक्सन चंचल जीते इलेक्सन चंचल उनका निल्हार जीते इलेक्सन उनका यही है निल्हार आगे क्या होगा यह जाने भगवान आगे क्या होगा यह जाने भगवान आई